Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. सांख्यिकी अधिकारी परीक्षा 2021 18 दिसंबर को यह परीक्षा हुई थी। इसके राजस्थान जीके के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे इस एग्जाम में, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा पुरातत्वविद कालीबंगा के उत्खनन से कभी भी संबद्ध नहीं रहा है? ऑप्शंस हैं अमलानंद घोष, के एन पुरी, बी बी लाल और बी के थापर। तो आप सभी को पता होगा कि यदि खोज वाला क्वेश्चन आता है कि कालीबंगा की खोज किसने करी थी, तो अमलानंद घोष ने कालीबंगा की खोज करी थी। अगर उत्खनन पूछा जाए कि कालीबंगा का उत्खनन किसने किया था, तो उत्खनन किया था बीबी लाल और बी के थापर ने। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ये कालीबंगा से संबंधित हैं। के एन पुरी हमारा कालीबंगा से संबंधित नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन। अब बात आती है के एन पुरी की, तो के एन पुरी किससे संबंधित है? के एन पुरी रेड सभ्यता से संबंधित है। रेड सभ्यता टोंक में है, इसको टाटा नगर भी कहा जाता है। प्राचीन भारत का टाटा नगर इसको कहा जाता है रेड सभ्यता को, क्योंकि यहाँ से क्या मिले हैं, पंचमार्क सिक्के काफ़ी संख्या में यहाँ से मिले हैं। तो कौन सी कौन सा है answer, second option K N Puri, जो कि कालीबंगा से संबंधित नहीं है। सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरास्थलों से संबंधित निम्नांकित युग्मों पर ध्यान दें और कोड की सतह से हमको मैच करना है। ठीक है, कौन सा यहाँ पर सही विकल्प है ये हमको बताना है। तो बालाथल सभ्यता, बालाथल सभ्यता उदयपुर में है, बिल्कुल सही बात है। बालाथल कहाँ पर है, उदयपुर में है। ठीक है, बालाथल आहड़ सभ्यता का जो केंद्र है, आहड़ सभ्यता उदयपुर में है, उससे ही संबंधित है ये। ठीक है, बालाथल सभ्यता। अब एक क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि बालाथल सभ्यता से ही सबसे पहले कुष्ठ रोग के प्रमाण मिले थे, कुष्ठ रोग के प्रमाण यहाँ से मिले थे, ये आपको याद रखना है। ठीक है, बालाथल सभ्यता से ही। इसके अलावा यहाँ पर ग्यारह कमरों वाला एक भवन भी मिला था, वो भी बालाथल से ही मिला था, तो वो भी आपको याद रखना है, ग्यारह कमरों वाला भवन, तो बालाथल उदयपुर। ठीक है, ये सही है। दूसरा है सुनारी, सुनारी झुंझुनू में है, तो सुनारी सभ्यता से लोहे की भट्टियाँ मिली हैं। सुनारी सभ्यता से लोहा गलाने की बहुत सारी भट्टियाँ प्राप्त हुई हैं, तो लोहा सभ्यता है सुनारी, ये कहाँ पर है, झुंझुनू में, तो ये भी सही है। थर्ड है बागौर, बागौर हमारा कहाँ पर है, बागौर राजसमंद में नहीं है, बागौर कहाँ पर है, बागौर भीलवाड़ा में है। ठीक है, सी हमारा राजसमंद दे रखा था जो कि गलत है, बागौर कहाँ पर है, भीलवाड़ा में। अब जो बागौर सभ्यता है ये किसके लिए प्रसिद्ध है, यहाँ पर सबसे पुराने कृषि के साक्ष्य मिले हैं और पशुपालन के साक्ष्य यहाँ पर सबसे पुराने मिले हैं बागौर सभ्यता में, ये आपको याद रखना है। इसे आदिम संस्कृति का खजाना भी कहा जाता है। ठीक है, आदिम संस्कृति का खजाना बागौर सभ्यता को कहा जाता है। तो हमारा सी ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि सी यहाँ पर राजसमंद दे रखा है और होना क्या चाहिए, भीलवाड़ा होना चाहिए। अगला है गिलुंड, गिलुंड आहड़ से संबंधित ही है, गिलुंड राजसमंद में है। ठीक है, गिलुंड कहाँ पर है, राजसमंद में है, तो गिलुंड भी गलत हो जाएगा। तो हमारे सही कौन से हो जाएंगे, ए और बी सही हो जाएंगे दोनों। ठीक है, बालाथल उदयपुर में है, सुनारी झुंझुनू में है।
थर्ड हमारा क्वेश्चन है, महाराणा कुंभा द्वारा लिखित कौन सी कृतियाँ हैं? नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर बताइए। सुधा प्रबंध, चंडी शतक, राजबल्लभ और वास्तु मंजरी। तो आपको पता होगा कुंभा ने सूढ़ प्रबंध नामक पुस्तक लिखी थी, जिसको सुधा प्रबंध भी कहते हैं। ए ऑप्शन करेक्ट है। इसके अलावा जो कुंभा है उसने कौन सी लिखी थी? चंडी शतक भी कुंभा के द्वारा ही लिखी हुई है। ये दोनों आपको याद रखनी है। राजबल्लभ किसके द्वारा लिखी हुई है? कवि मान के द्वारा लिखी हुई है। और वास्तु मंजरी ये पुंडरीक विट्ठल के द्वारा लिखी हुई है। तो ये सी और डी ये दोनों हमारी क्या हो जाएंगी? कुंभा के द्वारा नहीं लिखी हुई, ए और बी कुंभा के द्वारा लिखी हुई है। अगला क्वेश्चन है, राधा गोविंद संगीत सार ग्रंथ की रचना निम्न में से किस शासक द्वारा करवाई गई थी? तो राधा गोविंद संगीत सार की रचना सवाई प्रताप सिंह के द्वारा करवाई गई थी। ब्रज भट्ट जो कवि थे उनके द्वारा करवाई गई थी। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, सवाई प्रताप सिंह के द्वारा राधा गोविंद संगीत सार। अगला हमारा क्वेश्चन है, प्रजा सेवक समाचार पत्र के संपादक कौन थे? प्रजा सेवक सेवक जो समाचार पत्र है उसके संपादक थे Achaleshwar Prasad Sharma. Third option correct हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों को सावधानी पूर्वक पढ़िए। जमनालाल बजाज राजपूताना मध्य भारत सभा के संस्थापकों में से एक थे। बिल्कुल सही बात है ये। जमनालाल बजाज राजपूताना मध्य भारत सभा के संस्थापकों में से एक थे। सेकंड है, 1919 में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी, हरिभाई किंकर के द्वारा की गई थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, याद रखना है आपको कि 1919 में पहली बात तो यही पूछा जाता है कि राजस्थान सेवा संघ की स्थापना कब हुई थी, 1919 में हुई थी। दूसरा पूछा जाता है कहाँ हुई थी, वर्धा में हुई थी, ठीक है। तीसरा पूछा जाता है कि इसको अजमेर में कब स्थानांतरित किया गया था, 1920 में अजमेर में स्थानांतरित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा एक आता है कि समाचार पत्र कौन कौन से थे, राजस्थान केसरी, राजस्थान संघ का पहला समाचार पत्र था राजस्थान केसरी। उसके बाद फिर नवीन राजस्थान आता है, फिर तरुण राजस्थान आता है, ठीक है। तो 1919 में राजस्थान सेवा संघ की स्थापना विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी और हरिभाई किंकर के द्वारा की गई थी। तो ए और बी दोनों करेक्ट हो जाएंगे यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में स्वतंत्रता सेनानी दे रखे हैं और देसी रियासत पूछ रखी है, कौन सी सही नहीं है ये हमसे पूछा है। तो रघुबर दयाल गोयल बीकानेर से संबंधित थे, बिल्कुल सही बात है। बाबा हरीशचंद्र जयपुर से, सही बात है। बाबा हरीशचंद्र से एक संबंधित एक प्रमुख क्वेश्चन है आज़ाद मोर्चा। बाबा हरीशचंद्र ने आज़ाद मोर्चा का गठन किया था, कब किया था? जब भारत में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था 1942 के टाइम पर, तो जयपुर रियासत ने साथ नहीं दिया था। उस टाइम हीरालाल शास्त्री थे जिन्होंने जेंटलमैन एग्रीमेंट कर लिया था मिर्जा इस्माइल के साथ। क्वेश्चन आता है जेंटलमैन एग्रीमेंट किस किस के बीच हुआ था, हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल के बीच में। तो उन दोनों ने जब कर लिया था, भारत से भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया था पार्टिसिपेट जयपुर रियासत ने, तो बाबा हरीश चंद्र ने आज़ाद मोर्चा का गठन किया था। तो ये जयपुर से संबंधित हैं। थर्ड है मथुरादास माथुर। मथुरादास माथुर जोधपुर से संबंधित हैं, सही बात है। गोपीलाल यादव, ये अलवर से संबंधित नहीं है। गोपीलाल यादव कहाँ से संबंधित है? भरतपुर से संबंधित है, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा।
राजस्थान की कौन सी पारंपरिक कपड़ा रंगाई तकनीक से लंबे समय तक सुगंधित रहने वाले कपड़े का उत्पादन किया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मलगिरी। मलयगिरी जो तकनीक है उससे सुगंधित रहने वाले कपड़े तैयार किए जाते हैं राजस्थान में, ठीक है, याद रखना है मलयगिरी, सेकंड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, हमको आभूषण दे रखे हैं कान और इनके आभूषण हमको मैच करने हैं। तो कान का आभूषण इनमें से कौन सा है? अंगूठिया, ये कान का आभूषण है। मांदलिया गले का आभूषण है। कमर का आभूषण कौन सा है? कंदोरा, कंदोरा कमर का आभूषण है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और दामणी, दामणी ये किसका आभूषण है? दामड़ा अंगुली का आभूषण है। तो ये चारों आपको याद रखने हैं। कान का कौन सा हो गया? अंगोटिया, गले का मांदलिया, कंदोरा कमर का, दामड़ा उंगली का। अगला है सलीम सागर और सूरज कुंड जल तालाब कहाँ पर है? तालाब हैं ये सलीम सागर और सूरज कुंड कहाँ पर है? ये बाला किला अलवर में है, इंपॉर्टेंट है याद रखना, बाला किला अलवर में सलीम सागर और सूरज कुंड। मौजमाबाद निम्नलिखित में से किस चित्रकला शैली का केंद्र था? तो मौजमाबाद आमेर का केंद्र था, ठीक है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन हमको समुदाय और उसका लोक नृत्य मैच करना है। गरासिया, गरासिया समुदाय से मांदल नृत्य है। गरासिया के और भी नृत्य फेमस है, जैसे कि लूर, इसके अलावा बालर, बालर के अलावा कूद, जवारा, रायण, ये सब गरासिया के नृत्य हैं। रायण, ठीक है, याद रखने हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। रायण, जवारा, कूद, बालर, लूर, इसमें से दो इंपॉर्टेंट है, कूद और बालर, क्योंकि ये बिना वाद्य यंत्र के होते हैं, ये भी आपको याद रखना है। सेकंड है गूजर, गूजर का चरी नृत्य है। चरी नृत्यांगना कौन है? फल्गुबाई, प्रसिद्ध चरी नृत्यांगना है फल्गुबाई, किशनगढ़ की, ठीक है। भील, भीलों का कौन सा नृत्य है? गबरी नृत्य, एकमात्र दिन में होता है ये गबरी नृत्य, एकमात्र दिन में होने वाला नृत्य है गबरी नृत्य। सहरिया, सहरिया जनजाति का है सांग नृत्य, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो चारों आपने मैच कर लिए हैं, गरासियों का मांदल, गुजरों का चरी, भील का गबरी, सहरिया का सांग नृत्य। उस अभिलेख को चिन्हित कीजिए जो प्राचीन राजस्थान में वैष्णव संप्रदाय की उपस्थिति के साक्ष्य देता है। बहुत बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन। घोसुंडी शिलालेख इसका आंसर होना चाहिए था, इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है तो ये डिलीट कर दिया गया क्वेश्चन, ठीक है। घोसुंडी इसका आंसर होगा। लोक देवता जिसका मुख्य मंदिर लूणी नदी के किनारे पर है, तो लूणी नदी के किनारे पर मल्लीनाथ जी का मंदिर है और कहाँ पर है? तिलवाड़ा बाड़मेर में, तिलवाड़ा बाड़मेर में, ठीक है, तिलवाड़ा बाड़मेर में। अब तिलवाड़ा नाम से दो जगह हैं, एक बांसवाड़ा में भी है, ठीक है, जहाँ पर क्या निकलता है? मैंगनीज निकलता है तिलवाड़ा खान से, ठीक है, मैंगनीज निकलता है, लीलवानी और तिलवाड़ा, ये आपको याद रखनी है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। बाड़मेर में है, मल्लीनाथ जी का मंदिर है, जहाँ पर एक मेला भी भरता है, मल्लीनाथ जी का मेला भरता है, ठीक है।
अब हमको मैच करना है प्रमुख कृतियाँ। मेघमाल, मेघमाल जो कृति है वो सुमेर सिंह शेखावत की है। राधा सत्यप्रकाश जोशी की है। माला के मणके तारा प्रकाश जोशी की है और सेनानी मेघराज मुकुल की प्रमुख कृति है। सेनानी पूछी जाती है मेघराज मुकुल की, ठीक है, तो ये आपको याद रखनी है। विंध्यन कगार निर्मित है, विंध्यन कगार बलुआ पत्थरों से निर्मित है। विंध्यन कगार में कौन कौन से जिले आते हैं? बूंदी सवाई माधोपुर का जिला आता है, ठीक है, बूंदी सवाई माधोपुर का, ये जो हमारा हाड़ौती पठार से सटा हुआ क्षेत्र है विंध्यन कगार में आता है, तो बलुआ पत्थरों से निर्मित है विंध्यन कगार। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। राजस्थान के रेतीले शुष्क मैदान और अर्ध शुष्क मैदान की समवर्षा रेखा द्वारा पृथक किए जाते हैं। तो रेतीले मैदान ये 25 सेमी रेखा द्वारा पृथक किए जाते हैं, अर्ध शुष्क मैदान और शुष्क मैदान। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बनास से दाएँ किनारे पर नहीं मिलती है? तो बेड़च, गोलवर, बजायन, ये बनास से दाएँ किनारे पर मिलती है, लेकिन सोडरा नदी बनास से दाएँ किनारे पर नहीं मिलती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पहले कभी नहीं पूछा है तो इसलिए इसको लिख लेना, याद कर लेना कि बनास से सोडरा नदी दाएँ किनारे पर नहीं मिलती है, बाकी बेड़च, गोलवा और बाजायन ये मिलती हैं। राजस्थान में पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन निदेशालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 2019 में राजस्थान में पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन निदेशालय की स्थापना हुई थी। राजस्थान में सीसा जस्ता की रामपुरा गूचा खान किस जिले में है? तो भीलवाड़ा में सीसा जस्ता की रामपुरा गूचा खान है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। राजस्थान में मोरीजा नीमला लौह अयस्क भंडार किस जिले में है? तो मोरीजा नीमला ये जयपुर में है। मोरीजा नीमला लौह अयस्क की है, पहली बात तो यही याद रखना है आपको, जयपुर में है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। राजस्थान का रामसागर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो रामसागर, केसर विहार, वन विहार ये धौलपुर में है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। रामसागर कहाँ पर है? धौलपुर में। सर्रा रोग किससे संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्रा या फिर तिबरसा रोग ये ऊंट से संबंधित है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, याद कर लेना, लिख लेना। राजस्थान की परवन बृहद सिंचाई परियोजना किस जिले में है? तो परवन झालावाड़ में है, ये आपको याद रखना है, सेकंड ऑप्शन, ठीक है। अगर वैसे अगर पूछा जाए तो बारा और कोटा ये भी लाभान्वित हैं, लेकिन कहाँ पर है? ये झालावाड़ में है। निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थलीकरण का प्रमुख कारण नहीं है? सूखे की पुनरावृत्ति, ये बिल्कुल कारण है मरुस्थलीकरण का, अतिचारण है, जनसंख्या का दबाव है, वायु प्रदूषण, ये मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है, ठीक है, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। राजस्थान की किस प्रमुख सिंचाई परियोजना में छिड़काव या फव्वारा सिंचाई की आवश्यकता पर अनिवार्य कर दी गई है? तो आपको पता होगा नर्मदा नहर से जालोर और बाड़मेर को पानी जाता है, ठीक है, तो नर्मदा नहर परियोजना में फव्वारा सिंचाई पद्धति का उपयोग किया जाता है। भील जनजाति द्वारा पहाड़ी ढालों पर की जाने वाली स्थानांतरित कृषि क्या कहलाती है? चिमाता, ठीक है, भील जनजाति द्वारा पहाड़ी ढालों पर जो कृषि की जाती है उसको चिमाता कहा जाता है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है।
भटनेर किला किस जिले में है? हनुमानगढ़ में। भटनेर किले का नाम हनुमानगढ़ बाद में रखा गया था, ठीक है, हनुमान जी के नाम पर, क्योंकि यहाँ पर हनुमान जी का मंदिर था। बनवाया किसने था भटनेर किला? भूपत ने, ठीक है। बाद में सूरत सिंह ने इसको जीत लिया था, था और हनुमानगढ़ इसका नाम रख दिया था, हनुमान जी के मंदिर के नाम पर। राजस्थान का जिला जहां 2001-2011 की अवधि में ग्रामीण जनसंख्या में न्यूनतम अधिकतम न्यूनतम प्रतिशत दशकीय परिवर्तन अंकित किया गया है। 2001 से 2011 में जो ग्रामीण जनसंख्या है उसमें न्यूनतम कोटा में दर्ज किया गया है परिवर्तन, ठीक है। और यदि वहीं पर यह पूछ ले कि महिला जनसंख्या में अधिकतम प्रतिशत, तो महिला जनसंख्या में अधिकतम प्रतिशत हुआ है कोटा में। दोनों के आंसर ही कोटा हैं। अगर आपसे पूछा जाए ग्रामीण जनसंख्या में न्यूनतम प्रतिशत परिवर्तन कोटा में और अधिकतम प्रतिशत परिवर्तन पूछा जाए तो ये भी कोटा में। अगला क्वेश्चन है, भूमि अभिलेखों का जो कंप्यूटरीकरण है वो ई मित्र पर होता है। पंजीयन एवं मुद्रांक विमान के लिए अपना खाता नाम से है। एकीकृत ई सेवा संघ के लिए राजस्थान क्रेस्ट नाम से है। और मुख्यमंत्री स्वास्थ्य बीमा योजना इसके लिए है Chiranjeevi Rajasthan dot government dot in, ठीक है। चारों आपको याद रखने हैं, मैच कर लें हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से संबंधित है? भामाशाह, केश दर्पण, रिसर्जेंट राजस्थान। रिसर्जेंट राजस्थान उद्योग से संबंधित है। भामाशाह आपको पता होगा, भामाशाह योजना चली थी 2008 से, ठीक है। केश दर्पण, तो ये तीनों है नहीं, केवल दृष्टि यहाँ पर मैच कर रहा है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि कोई नागरिक राजस्थान राज्य सरकार के किसी विशेष विभाग में अपनी शिकायत दर्ज कराना चाहता है तो उसे निम्नलिखित में से किस ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म का उपयोग करना चाहिए? राजस्थान संपर्क का उसको उपयोग करना चाहिए, थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। राजस्थान सरकार का ई गवर्नेंस पोर्टल राजधारा किससे संबंधित है? राजधारा जीआईएस से संबंधित है, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो ये थे चौंतीस क्वेश्चन राजस्थान जीके के, जो कि सांख्यिकी अधिकारी में पूछे गए थे। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।